IPL दो छोड़ मिलेंगे पूरे 15 करोड़। BCCI की नई Red Ball पॉलिसी आई, Test और रणजी खेलने वाले खिलाड़ियों की लॉटरी लगाई। जी हां, भारतीय cricket में अब क्रांतिकारी बदलाव होने वाले हैं। रणजी और Test cricket खेलने वाले क्रिकेटर्स के दिन बदलने वाले हैं। दरअसल BCCI Red Ball फॉर्मेट खेलने वाले खिलाड़ियों पर छप्पड़ फाड़ पैसे की बरसात करने वाली है। आपको बता दें, BCCI टीम इंडिया के हेड कोच राहुल द्रविड़, कप्तान रोहित शर्मा और मुख्य चयनकर्ता अजीत अगरकर के साथ बातचीत कर रही है ताकि खिलाड़ियों के बीच Test और प्रथम श्रेणी cricket की दिलचस्पी को दोबारा से बढ़ाया जा सके। दरअसल इस वक्त कई खिलाड़ी इंजरी और वर्कलोड मैनेजमेंट का बहाना बनाकर ipl खेलने के लिए Test और Ranji Trophy से दूरी बनाते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें, BCCI ने ipl ऑक्शन खत्म होने के बाद खिलाड़ियों में Test और Ranji Trophy में ना खेलने की इच्छा देखी है, जिससे उपलब्ध खिलाड़ियों का पूल भी कम हो गया है। बस इसीलिए BCCI ने Red Ball cricket यानी कि Test और रणजी के प्रति खिलाड़ियों की दिलचस्पी को दोबारा बढ़ाने के लिए Test और रणजी की मैच फीस को तीन गुना बढ़ाने का मन बना लिया है। इस वक्त एक खिलाड़ी एक सीजन में सभी 10 रणजी मैच खेलकर लगभग 25 लाख रुपए कमाता है, जबकि एक ipl खिलाड़ी के लिए आधार मूल्य 20 लाख रुपए है। लेकिन BCCI की नई Red Ball पॉलिसी के मुताबिक Test मैच और प्रथम श्रेणी मैच फीस को तीन गुना किया जा सकता है। BCCI की नई Red Ball पॉलिसी से पूरे Ranji Trophy खेलकर Players को लगभग 75 लाख रुपए कमाने का मौका मिलेगा, जो औसत ipl कॉन्ट्रैक्ट के बराबर है। इस तरह BCCI की नई Red Ball पॉलिसी से एक साल में भारत के लिए सारे Test मैच खेलने वाले Players को 15 करोड़ तक सैलरी मिल सकती है, जो एक शानदार ipl कॉन्ट्रैक्ट के बराबर है। BCCI को सलाम। मतलब इतना बड़ा कदम Test और रणजी के लिए घरेलू cricket को बचाने के लिए आज तक शायद किसी cricket बोर्ड ने नहीं उठाया होगा। Test तो खैर बहुत बड़ा है, लेकिन रणजी खेलने वाले खिलाड़ियों के लिए, युवा खिलाड़ियों के लिए, उन खिलाड़ियों के लिए जो बहुत निचले स्तर से आए हैं, बहुत सामान्य परिवार से आए हैं, जिनकी घर की स्थिति ठीक नहीं है, ये उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। आपकी क्या है राय BCCI की इस नई सोच, नई अप्रोच, नई पॉलिसी के बारे में? कमेंट में हमें जरूर बताएं। हमारी इस रिपोर्ट को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए देखते रहें Cricinformer.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।